यस,
शेख, मैं यही भिखारी के ताल्लुक से एक चीज़ बोलना चाहता हूँ। ये भिखारी जो माइक लगा के आ रहे हैं, islam की यानी कि दीन की बात बोल रहे हैं माइक में इतनी ज़ोर से, पीछे उसको हट्टा कट्टा ढकल के लेके जा रहा है। एक हट्टा कट्टा दो तीन को खिला लेता अगर कमा के लेके आया तो, उसको ये ढकल रहा है बिठा के। वो कौन सा है भिखारी, लंगड़ा हंदा पता नहीं, पर घरों में जो आवाज़ आती है इसकी, हम इनको रोकना चाहिए या नहीं?
बहुत डिस्टर्बिंग होता है,
मैं 2016 में और 2017 में एक चीज़ नोट करा था। मैं अलीगढ़ यूनिवर्सिटी गया था, वहाँ पर दावत में, तो पहले भिखारी को देखा कि खींच के ले जा रहा और माइक में कुछ बोल रहा था वो। फर्स्ट टाइम वहाँ नोट करा। सेकेंड टाइम मैं 2017 में दिल्ली गया था, तो दिल्ली का ने कैसेट उल्ला लगा के सीडी में देखा था। उसके बाद सडनली 2018 से ये हैदराबाद में चालू हुआ, राइट? गौर करिए, मैं गौर करा ये चीज़ को आप लोग के सामने रख रहा हूँ। और एक चीज़ ये गौर करा कि जो माइक सिस्टम आ गया, हर तरकारी भाजी वाले घर में पेशेंट्स रहते, नमाज होती, तिलावत होती, बीमार बेचैन रहते, अच्छी आवाज़ से भी बेचैन हो जाते। बाद ऐसे भी लोग को देखा हूँ मैं घर में अज़ान की आवाज़ से तकलीफ़ होती है, देखा हूँ मैं मैं देखा हूँ ये।
सही बात है। ये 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 बात बिल्कुल सही है, ये हमारे नडियाड में भी होता है।
जी जी।
अब मैं नडियाड में रहने गया, it's like a town, it's not like Hyderabad town. और वहाँ पे हमने एक छोटा सा विला ले लिया। अब मैं खुश हो गया, सोसाइटी है, शूटिंग करेंगे, कैमरा लेकर बैठता हूँ, कोई क्या बोलते हैं वो नात गाते हैं या कुछ पैसा तो Allah के रास्ते में दे दो, और थोड़ी देर रुक गए, शूटिंग बंद कर, फिर चल, फिर शुरू किया, फिर दूसरा आया, अरे दो संतरे, नए संतरे आ गए, एप्पल आ गया, तो हर कॉलोनियों में ये शुरू हो जाता है। ठीक है, वो आदमी जो बेचने आया उसको आप रोक नहीं सकते, उसकी रोज़ी है, आपको सब्र करना पड़ेगा। बल्कि बाहर उठ के मैं कहता हूँ भाई थोड़ी आवाज़ स्लो कर दे, that's it, थोड़ी आवाज़ स्लो कर दे, बस इतना आप कह सकते हो। हाँ, क्योंकि वो आदमी रोज़ी, उसकी दुकान वुकान है नहीं, उसके पास तो यूट्यूब चैनल नहीं है बेचने के लिए, तो he will एक you have to, और भिखारी भिखारी को बोलो भाई हो गया ना अभी जाओ, बस you can not insult anybody, ये अखलाकन गलत है, बर्दाश्त करना पड़ता है। कभी कभी अजान भी, हमारे मेरा घर तो अजान मस्जिद के बाजू में है, अब बोलेंगे अजान बराबर नहीं हो रही तो बुरा लगता है। तो मैंने मुअज़्ज़िन को बोला यार एक काम कर, पहले तो मैंने ईद के दिन उसको कपड़ा दिला, एक जोड़ी कपड़ा दोस्ती कर ली। मैं बोला भाई काम कर, तू थोड़ी सी अजान की ट्रेनिंग मेरे से ले ले यार, कैसे माइक चलाना, तो इतना चिल्लाता है, बच्चे सोते रहते डर के मारे उठ जाते, और पूरे मोहल्ले के कुत्ते भी भौंकते, होता है ऐसा डर के मारे, कितनी जोर इसके आता है, ये देखो है ना, माइक का एक, एक अजान Allah के रसूल के ज़माने में जो होती थी बगैर माइक की होती थी तो आवाज़ जोर थी। आज माइक है, उसके ऊपर आप अगर ज़ोर से चिल्लाओगे तो मोहल्ले के कई, कोई बीमार होता है, कोई ज़ईफ़ होता है, सबको तकलीफ़ होती है। और एक साथ में एक अजान ख़त्म हुई, फिर दूसरी आती है, फिर तीसरी आती है, अजानें बहुत सारी आती है। आपको पता बम्बई में अजानें बंद हो गई फजर की, लीगली बैंड है। हाँ देखो अखबार में बंद है, मैं रहता हूँ बम्बई में, बम्बई में अजान है सोलह सौ मस्जिदों में फजर की अजान नहीं होती है। कौन जिम्मेदार? मुसलमान खुद जिम्मेदार। You can't blame government. कितनी अजान है, कितनी ज़ोर से अजान है, और एक एक मिनट में अजान, एक मोहल्ले में दस दस मस्जिदें, सब चिल्ला रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। अजान है, अजान है, अच्छी बात है, मुअज़्ज़िन के लिए बहुत सवाब है, लेकिन एक ऐसी तरह से अजान क्या है, दावत है, लोगों को इबादत के लिए बुलाने के लिए, तो दावत का अंदाज़ कैसा होना चाहिए? अच्छा होना चाहिए। अजान की ट्रेनिंग होनी चाहिए। लोग वर्कशॉप कंडक्ट करते, पता है जिद्दा में अजान ट्रेनिंग वर्कशॉप ऐसे होना चाहिए ताकि लोग समझे कि भैया किस तरह, क्योंकि हम लोग we don't train our मुअज़्ज़िन। वो बेचारा सवाब की नीयत से अजान देता है, लोग दूर दूर तक पहुँचे, लोग आवे, उसकी नीयत है। हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम इनको ट्रेनिंग दें कि माइक कैसे इस्तेमाल करने का और अजान कैसे देने का। फ्री वर्कशॉप रखो, चाय समोसा खिलाओ, आधे घंटे में सीख जाता है अजान। फाइन इंशाल्लाह।